हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। आज हम बताएंगे आपको सीवर पाइपलाइन के बा-, के बारे में, इसमें कितना slope दिया जाता है, कितना ग्रेडियंट होता है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अब पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था राइज़ और रन के बारे में। सेम वैसे ही हमें sewer line में जो slope देना होता है, और जो प-, पिछले, अ, वीडियो में हमने रोड के बारे में बताया था, ये हमारा sewer line है। तो फ-, फार्मूला हमारा वही है, slope is equal to rise upon run या फॉल अपॉन रन, ठीक है। तो देखिए, हमारा रन जो दे रखा है 190 मीटर दे रखा है, ठीक है, और slope हमारा one is to two fifty दे रखा है। तो हम, हमें इसमें डाउन जाना है। तो फार्मूला हमारा वही सेम है जो पिछली बार था, अ, slope is equal to fall upon run. Fall हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमें डाउन जाना है, इसलिए हम इसको फॉल कह रहे हैं। तो slope हमारा one is to two fifty है, fall is equal to run, run हमारा कितना है 190, तो फॉल हमारा कितना निकल के आएगा, इसको हम डिवाइड कर देंगे तो 0.760 मीटर। अब हम इसको क्या करेंगे, एम एम में चेंज कर लेंगे, तो सेवन वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेवन सिक्सटी एम एम आ जाएगा, ठीक है। तो फॉल हमारा आ गया सेवन सिक्सटी एम एम। तो हमारा जो टोटल लेंथ है, यानी जो रन है जिसे हमने रन कहा है, वो 190 है। तो हम अब ये निकालेंगे कि हर एक मीटर पे कितना हमें slope देना है या कितना हमने डाउन जाना है। तो फॉल कितना है हमारा, कितना डाउन जाना है हमें, seven sixty divide by one ninety. तो हर एक मीटर पे कितना हमें डाउन जाना है, four M M. At every one metre is equal to four M M down. तो हम इसको चेक करेंगे। मान लीजिए कि हमने यहाँ से स्टार्ट किया हमारा पाइपलाइन, तो हमने रीडिंग लिया ऑटो लेवल में 1 मीटर, तो 190 मीटर पे जाके हमारा रीडिंग आएगा, अ, 1.760 मीटर। तो इस तरह से हम चेक कर लेंगे और ये हमारा slope चेक हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरह से हम देंगे हर एक मीटर में इतना वन मी-, अ, हर एक मीटर में हमें फोर एम डाउन जाएं, जाएंगे हम, तो 190 पे हम चेक कर लेंगे 1.760 मीटर हमारा डाउन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर ज़्यादा आ रहा है तो इसका म-, मतलब हमारा ज़्यादा slope चला गया है, तो हम उसको वहाँ जाके मेंटेन करेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ इस हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और बेल आइकन के बटन को दबाइए। और <clears throat> अ, जो भी आपके कमेंट्स हैं हमारे कमेंट्स बॉक्स में डालें और हमें इससे बहुत खुशी होगी। तो प्लीज़ हमारे बटन को सब्सक्राइब ज़रूर करें। <clears throat> हम आगे आने वाले वीडियो में और भी चीज़ें बताएंगे, आपकी जो साइट पर काम आने वाली चीज़ें हैं। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं। ओके।